Hello everyone, welcome on my channel. इस वीडियो में हम चार सौ इक्यासी से लेके चार सौ नब्बे तक के idioms and phrases करेंगे और ये इस सीरीज का उनचासवां वीडियो है और इससे पहले मैंने अड़तालीस वीडियो डाले हैं जिसमें हमने चार सौ अस्सी idioms and phrases को कवर किया है। और अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप मेरे प्लेलिस्ट में जाके उसे देख सकते हैं। तो बिना देर किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और चार सौ इक्यासी नंबर क्वेश्चन हम देखते हैं। To eat one words. To eat one words का मतलब होता है टू रिट्रैक्ट वंस स्टेटमेंट्स, यानी कि अपने कहे से मुकर जाना। तो सेंटेंस में इसका यूज देखिए, it is the habit of our leaders to eat their words, यानी कि हमारे जो नेता होते हैं उनकी ये आदत है कि वो अपने स्टेटमेंट से हमेशा मुकर जाते हैं। चुनाव के समय जो है काफ़ी लंबे लंबे वादे करते हैं ये, और जब चुनाव ख़त्म हो जाता है और जब ये जीत जाते हैं तो उसके बाद ये अपने वादे से मुकर जाते हैं। तो इसे कनेक्ट करके आप इसे ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं to eat humble pie. To eat humble pie का मतलब होता है टू बी वेरी एपोलोजेटिक, यानी कि क्षमा याचना करने पर विवश होना। कोई ऐसा गलती आप कर दिए हैं फिर उसके लिए आपको लग रहा है कि नहीं ये गलती मेरे से हो गई है, एक्सेप्ट कर रहे हैं आप, तो उसी को हम बोलते हैं टू ईट हम्बल पाई। तो सेंटेंस में इसका यूज देखिए, when he exposed her wrong doing she ate humble pie. जब एक बंदे ने इसका गलत जो इसकी हरकतें थी उसके बारे में लोगों को जब बताया तो ये काफ़ी सॉरी फील की उसके बाद। तो इसे कनेक्ट करके आप इसे ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं to eat one's term. To eat one's term का मतलब होता है to study for the bar, यानी कि वकालत की पढ़ाई पढ़ना। तो सेंटेंस में इसका यूज देखिए, Mahatma Gandhi ji ate his term in England. Mahatma Gandhi ji ने वकालत की जो पढ़ाई की थी वो कहाँ से की थी, तो इंग्लैंड से की थी। इसे कनेक्ट करके आप इसे ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं to eat high off the hog. इसका मतलब होता है to take more than one share, यानी कि अपने हिस्से से अधिक कोई चीज ले लेना, जितना आपका शेयर है उससे ज्यादा ले लेना, तो उसी को हम बोलते हैं eat high off the hog. तो सेंटेंस में इसका यूज देखिए, his eldest brother ate high off the hog in the parental property. Parental property में इसके बड़े भाई का जितना शेयर बनता था, जितना हिस्सा बनता था, उससे अधिक उसने ले लिया। तो इसे कनेक्ट करके आप इसे ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं to have the edge on somebody. इसका मतलब होता है to be better than others, यानी कि किसी के अपेक्षा बेहतर स्थिति में होना। तो सेंटेंस में इसका यूज देखिए, Ramesh has the edge on his neighbour. Ramesh जो है अपने पड़ोसी से काफी अच्छी स्थिति में है। देखिए इसका पड़ोसी है, ये बेचारा गरीब है, लेकिन उससे ये काफी अच्छी स्थिति में रमेश है। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं a bad egg. A bad egg का मतलब होता है वर्थलेस और डिसऑनेस्ट पर्सन, यानी कि बेकार, या आप कह सकते हैं कि बेईमान आदमी। तो सेंटेंस में इसका यूज देखिए, there is no place for a bad egg in the society, यानी कि बेकार आदमी या बेईमान आदमी की समाज में कोई जगह नहीं है। और इस पिक्चर में देखिए क्या लिखा हुआ है, he is a bad egg, don't believe anything he says, इसमें लिखा हुआ है कि ये जो आदमी है वो बैड एग है, यानी कि एक बेकार आदमी है, बेईमान आदमी है और इसकी बातों पर आप भरोसा मत कीजिए। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं टू ट्रेड अपॉन एग्स। इसका मतलब होता है टू वॉक और बिहेव कॉशियसली, यानी कि बड़ी ही सावधानी से चलना या बड़ी सावधानी से व्यवहार करना। तो सेंटेंस में इसका यूज देखिए, the wise tread upon eggs to lead a peaceful life. जो समझदार व्यक्ति होते हैं वो बहुत ही सावधानी से या बहुत ही सावधानी से व्यवहार करते हैं ताकि एक पीसफुल लाइफ वो जी सकें। जैसा कि आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं, ये देखिए कितनी सावधानी से चल रहा है। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं in the egg. In the egg का मतलब होता है इन एन अर्ली स्टेज या अनडेवलप्ड, यानी कि प्रारंभिक अवस्था में या कह सकते हैं हम अविकसित अवस्था में। तो सेंटेंस में इसका यूज देखिए, killing of a female child in the egg is a criminal offence, यानी कि एक फीमेल चाइल्ड को शुरुआत में ही मार देना एक क्रिमिनल ऑफेंस है। लोग क्या करते हैं, फोटस का जांच करा लेते हैं और उसमें ये पता कर लेते हैं कि लड़का है कि लड़की, और अगर लड़की होती है तो उसे जो है शुरुआत में ही मार देते हैं। तो ये क्या है, एक क्रिमिनल ऑफेंस है। तो इसे कनेक्ट करके इसको ध्यान रखिएगा। अगला हम देखते हैं to put all one's egg in one basket. इसका मतलब होता है to risk everything one has in a single venture, यानी कि अपना सब कुछ एक ही दाव पर लगा देना। तो सेंटेंस में इसका यूज देखिए, he put all his eggs in one basket to get success in the business. इसने जो है अपना सारा कुछ जो है वो एक ही दाव में लगा दिया ताकि वो बिजनेस में उसे सक्सेस मिले। तो इसे कनेक्ट करके आप इसे ध्यान रख सकते हैं। अगला हम देखते हैं to teach one's grandmother to suck eggs. इसका मतलब होता है to advise to somebody who has more experience than oneself, यानी किसी ऐसे आदमी को सलाह देना जो आपसे बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है उस फील्ड में। तो सेंटेंस में इसका यूज देखिए, he was trying to teach his grandmother to suck eggs, यानी कि एक आदमी है जो किसी को जो उससे ज़्यादा एक्सपीरियंस है उसको बता रहा है कि ये चीज़ ऐसे करो। तो इसका सेंटेंस का मतलब ये हुआ। तो इसे कनेक्ट करके आप ध्यान रख सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने टेन IDIOMS AND PHRASES किए एंड आई होप कि आपको समझ में आ गए होंगे और आपको याद भी हो गए होंगे। और अभी तक हमने चार सौ नब्बे IDIOMS AND PHRASES को कवर कर लिया है। तो ये जो सीरीज है वो कंटिन्यू रहेगी। सो आप वीडियो के साथ बने रहिए और आपको वीडियो पसंद आता है तो please like share and subscribe to my channel. Thank you.